तो कानपूर से स्पीच एक बड़ी खबर, कानपूर और उन्नाव में आईकर का चापा पड़ा है, ट्रेनरी और लेदर कंपनी पर आईटी का चापा, सुल्तान ट्रेनरी और सुल्तान ओवर्सीस पर चापा पड़ा है, मौडल ट्रेनरी, मौडल एक्सिस पर भी चापा पड अब नीश आप से समझना जाएंगे चार फैक्ट्रियों पर चाप पड़ा आएकर उखाग का क्या कुछ जानकारी मिली थी, किन तथ्यों के हिसाब से यहाँ पर छापा पड़ा है? अब नीश, कारवाई में अब तक क्या कुछ सामने आया? कोई जानकारी हासिल हो पाई? जी हाँ, करोर रुबाई खर छोरी की बात खामने आ रही है और टेंडरियों के और भी निबल निकल कर जो टेंडरियों पैसा कमा रहे थे, लोग उसको हवाला के ज़िए भी उसका कहीं ने कहीं टांजिक्शन कर रहे थे, कई ऐसी चीज़े हैं और जीएस्टी की जीएस्टी आपने कब्जम ले लिए जो इनके भी खाते हों कब्जम ले लिए और बगार टीमें लगा का इस इस जाच की जा रही है। बहुत शुक्रिया का आवनी श्वेदिक्शित आपका पुरी बात आप